Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा, ठीक है। तो इस चैप्टर का लेक्चर नंबर फाइव, चैप्टर कौन सा हमारा? Drugs acting on central nervous system. और आज हम लोग टॉपिक लेके आ गए हैं anticonvulsants, ठीक है। क्या होते हैं anticonvulsants, अभी हम इसको समझेंगे डिटेल में, ठीक है। तो चैप्टर नंबर फाइव anticonvulsants, फिर बता दूं मैं, जिनके ऊपर स्टार लगा हुआ है, जिनके ऊपर स्टार लगा हुआ है उन्हीं केमिकल्स का केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर तुम्हारे कोर्स में है, लेकिन मैंने तब भी सबका दे दिया है। कोई अगर एक्स्ट्रा पढ़ना चाहता है, समझना चाहता है, तो मैंने उसकी डिटेलिंग यहां पर कर रखी है। But exam point of view से केवल जो स्टार वाले हैं उनके ही chemical name and structure important है। क्लियर होगी बातें? स्टार्ट करें। आठ के आठ ड्रग है, मैंने एक साथ ले लिए। चलो बढ़ते हैं आगे। तो anticonvulsant, कन्वर्जेंट्स को अपोज करने वाले, उनको हम लोग क्या बोलते हैं? एंटी। क्या होते हैं? तो समझते हैं कुछ माइंड नर्चरिंग पॉइंट। अगर ये बातें समझ जाएंगे तो पूरा चैप्टर हमारे लिए बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। कन्वल्स अंग्रेजी का वर्ड है, इसका मतलब होता है अकड़ाना, शरीर अकड़ता है या ऐंठता है, कांपता है या मरोड़न उठती है। बॉडी में किसी भी टाइप से अकड़न हो, ऐंठन हो, ठीक है। अगर नॉर्मल बात है, कभी थकान की वजह से है या फीवर की वजह से, वो एक अलग बात है। बेवजह कभी भी अगर बहुत ज्यादा किसी को हो जाता है, देखा होगा, ठीक है ना, तो वो कन्वर्जेंस कहलाते हैं। इसके कई सारे रूप हैं। एपिलेप्सी, मिर्गी बोल देते हैं हम लोग, मिर्गी का रूप एपिलेप्सी है। दौरा पड़ना, सीजर्स, सीजर का मतलब दौरा पड़ना, जो दौरे पड़ते हैं, ठीक है ना। कन्वर्जेंस, अगर कन्वर्जेंस की बात करें, कन्वर्स था, कन्वर्जेंस की बात करें तो क्या कह रहा है? पेशी स्फुरण, हाथ पे तो हुटपुरण सी पड़ती है ना, जो दर्द वगैरह हल्का हल्का सा होता है, के साथ बेहोशी और ऐंठन। मांसपेशियों में हुटपुरण सी पड़ेगी, हल्का हल्का दर्द जैसा महसूस होगा, बेहोशी आ सकती है और ऐंठन आ सकती है, ठीक है। तो यह है कन्वर्जन। एक तरह से हमारे शरीर में जो ऐंठ जाता है हमारा शरीर कभी बेवजह, that is your convulsant. और उसको रोकने के लिए कुछ दवाइयां हैं, कुछ ड्रग्स हैं, जिनको हम लोग यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं। थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आखिरकार ये होता कैसे है, क्यों हो जाता है। अच्छा, एक चीज ये बताओ, जब हम किसी चीज को छूते हैं, गर्म चीज को छू रहे हैं हम लोग, तो हमारे हाथ में जो मसल्स हैं ऑटोमेटिक काम कर रही हैं, खींच लिया हाथ पीछे, कहां से सिग्नल आया? ब्रेन से। अब मान लो तुम्हारा हाथ ऐसे ही रखा हुआ हवा में और ब्रेन सिग्नल भेज दे और खींच ले हाथ, यानी कि तुम्हारे हाथ को जबरदस्ती बेवजह बेवजह दिमाग से सिग्नल क्रिएट हो गया है। बात समझ में आ रही है? कोई इस बार वजह नहीं है। पहले तो ये था कि गर्म चीज को छुआ, हाथ खींचा, अब बेवजह दिमाग क्या करे, सिग्नल छोड़ना शुरू कर दे, पूरी बॉडी ऐसे ऐंठ जाए, एकदम ऐंठने लगे। ये जो बेवजह के सिग्नल ओपन हो जाते हैं और हमारी बॉडी ऐंठने लगती है, तब कन्वर्जन स्टार्ट होते हैं। इसके कई सारे कारण होते हैं, ठीक है। आजकल बहुत बड़ा कॉमन जो इसका रीजन है वो है डिप्रेशन। डिप्रेशन कह लो या सोच कह लो, चिंता, आदमी चिंता बहुत ज्यादा करता है, ठीक है। तो देखो क्या कह रहा है, फायरिंग ऑफ न्यूरॉन्स, न्यूरॉन का फायर करना, फायर मतलब वो सिग्नल्स को फायर करता है, बेवजह फायर कर रहा है कि खींच लो हाथ, हाथ ऐसे मोड़ दो, मांसपेशियों को ऐसे मोड़ दो, ठीक है, बेवजह फायरिंग कर रहा है। अब समझते हैं बात क्या है। The process of normal neural firing, अगर हम नॉर्मल बात करें, जो नॉर्मल हमारे शरीर में नॉर्मल फायरिंग होती है, take place as communication between the neurons through electrical impulses and neurotransmitter. जो नॉर्मल केस की बात करें तो क्या होता है, गर्म छुआ, सिग्नल गया और फिर फायरिंग होती है और हमारा हाथ पीछे हट जाता है। बट ड्यूरिंग सीजर्स न्यूरॉन में fire as many as 500 times a second, बेवजह 500, 500 टाइम्स क्या करेगा, अपने सिग्नल भेज देगा, much faster than the normal rate. जो नॉर्मल रेट होता है हमारा उससे कई गुना ज्यादा सिग्नल तेज भेजता है, अबाउट 80 टाइम्स अ सेकेंड, ठीक है ना, एक सेकेंड में 80 बार, ठीक है ना, much faster than the normal rate of about 80 times a second. यानी कि जो नॉर्मल रेट है हमारे पास, जो नॉर्मल जब कोई बीमारी नहीं है, मतलब जब हमको ऐंठन नहीं होती है, तो लगभग 80 सिग्नल्स जाते हैं एक सेकंड में। बट ये जब हमें प्रॉब्लम आ जाती है तो 500, लगभग ऐसा हम मान सकते हैं कि 500 सिग्नल पर सेकंड भेज रहा है बिना वजह, बिना वजह सिग्नल भेज रहा है और हमारी मांसपेशियां बिना वजह काम कर रही हैं। बात समझ में आ रही है? ड्यूरिंग अ सीजर, जब दौरा पड़ता है, the epileptic neurons undergo a prolonged depolarization. अब ये डीपोलराइजेशन का मतलब क्या होता है? हमारे नर्व्स का एक मैकेनिज्म होता है कि हम लोग जब गर्म को छूते हैं, ऐसा समझ लो, जैसे हमने गर्म चीज को छुआ, हमारी जो नर्व्स हो जाती हैं वो कैसी हो जाती हैं, डीपोलराइज हो जाती हैं। डीपोलराइज शब्द को अपने दिमाग में ऐसे सेट कर लो कि डीपोलराइज का मतलब है सिग्नल क्रिएट होना, सिग्नल क्रिएट होना। बात समझ में आ रही है? डीपोलराइजेशन का मतलब अगर तुम्हारा न्यूरॉन डीपोलराइज हो रहा है तो सिग्नल क्रिएट कर रहा है, बेवजह हो रहा है तो बेवजह सिग्नल क्रिएट होगा। किसी गर्म चीज को छू रहे हो और हाथ पीछे खींच रहा है तो वजह है वहां पे सिग्नल क्रिएट होने की, ठीक है ना। अब देखो क्या कह रहा है, अंडरगो प्रोलॉन्ग्ड, बहुत लंबे समय के लिए डीपोलराइज हो जाता है, ये सिग्नल भेजता रहेगा लंबे समय के लिए, विद कंटिन्यूअस बस्ट। बस्ट मतलब फटना, कोई चीज फट जाए, बाढ़ आ जाए ना, बादल फटता है और बहुत सारा पानी निकल जाता है। Burst of action potential, action potential मतलब जो एक्शन क्रिएट होता है, न्यूरॉन जो एक्शन क्रिएट करेगा विदाउट एन इंटरवीनिंग रिपोलराइजेशन।
होता क्या एक्चुअली, जो नॉर्मल केस में क्या होता है, तुमने एक बार गर्म को छुआ तो एक बार डिपोलराइज हो जाएगी और तुरंत उसके बाद रीपोलराइज हो जाता है, यानी कि कंडीशन नॉर्मल हो जाती है। अगर गर्म से हाथ हटा लिया है तो वहां पर रिपोलराइजेशन हो गया, यानी कि अब यहाँ पे सिग्नल आना बंद हो जाएगा, हमारा हाथ आगे पीछे खत्म कहानी हो गई। लेकिन अगर ये रिपोलराइज ना हो तो हम लोग अपने हाथ को खींचते ही चले जाएंगे, ऐंठता चला जाएगा हमारा हाथ। बात समझ में आ रही है? तो डीपोलराइज यानी सिग्नल क्रिएट होने के बाद उसको वापस से रिपोलराइज होना भी जरूरी है। अगर वो रिपोलराइज नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, शरीर अकड़ जाएगा ना। तुम्हारा हाथ, मान लो तुम्हारा हाथ पीछे खींचा, अब तुम चाहते हो रुक जाए, लेकिन वो रिपोलराइज तो हुआ ही नहीं है, वो खींचता चला रहा है, अकड़ गया हाथ। बात समझ में आ रही ना? That is the cause of अकड़न, ऐंठन। तो ये थोड़ा सा मैंने कॉज बताया जिससे कि थोड़ी सी बातों को समझ में आ रही होंगी। जिन बच्चों ने क्लास इलेवेंथ में, अ, CNS चैप्टर को थोड़ा सा ठीक से पढ़ रखा होगा उनको ये बात बहुत इजीली समझ में आ गई होगी। अदरवाइज सिंपल सी बात यह याद रखना, जो हमारे नर्व्स होती हैं, या मैं यूं कहूं जो हमारी न्यूरॉन्स हैं, वो जब डीपोलराइज होती हैं, क्या होती हैं, डीपोलराइज होती हैं, तो सिग्नल्स को क्रिएट करती हैं, और जब ये रीपोलराइज हो जाती हैं तो सिग्नल आने बंद हो जाते हैं। यानी कि सिग्नल आया, हाथ पीछे खींच लिया, सिग्नल खत्म, मेरा हाथ हट गया। अब वो सिग्नल आके ही रह गया है तो वो क्या होगा, हाथ खींचता ही चला जाएगा, ऐसे ऐंठता चला जाएगा और ऐंठन क्रिएट हो जाएगी। बात क्लियर हो गई है? क्लियर है? ये टर्म्स तुरंत वीडियो पॉज करें, ठीक है, और इन चार टर्म्स को तो कम से कम अपने सामने लिख लें, और फिर हम अब आगे बढ़ते हैं, कुछ बातें करते हैं। anticonvulsants हैं क्या चीज? Anticonvulsants also known as anti epileptic, जो मैंने पीछे बताया अभी, ठीक है ना, मिर्गी के द्वारा ड्रग्स और एंटी सीजर ड्रग्स, जो कन्वर्जेंट है क्योंकि दौरा पड़ना है मिर्गी दौरा, उसी में हमको ऐठन भी होती है साथ में, तो इनको हम लोग एंटी सीजर, दौरे को खत्म करने वाला या मिर्गी को खत्म करने वाला ड्रग्स भी बोलते हैं। They are diverse group of pharmacological agent used in the treatment of epileptic seizure. ठीक है, ये कह रहा है बहुत एक डाइवर्स ग्रुप है, diverse group of pharmacological agent, ठीक है ना, बहुत बड़ा ग्रुप है एक तरह से, जो क्या करता है, ट्रीट करता है एपिलेप्टिक सीजर्स को। ठीक है, जनरल बात हो गई। Anticonvulsants are also used in treatment of bipolar disorder, discuss कर चुका हूं मैं। बाइपोलर डिसऑर्डर क्या होता है, एक ही टाइम पर आदमी एक पल में खुश, एक पल में दुखी, एक साथ दो बिहेवियर शो करता है। And border line personality disorder है ना, बॉर्डर लाइन किनारे पर आ गया है पर्सनैलिटी डिसऑर्डर में, उसका एकदम ना जिसको हम कहते हैं स्प्लिट पर्सनैलिटी, तो धीरे धीरे किनारे पर आ रहा है, तो वहां पे भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं। It is also used for treatment of neuropathic pain, जो हमारे नर्व्स के पेन होते हैं उनके लिए भी इस्तेमाल होते हैं।
Anticonvulsant सप्रेस कम करता है the excessive rapid firing of neurons, जो अभी हम पीछे डिस्कस कर रहे थे, रैपिड ये firing of neurons. Anticonvulsants इसको क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं ड्यूरिंग सीजर। जब दौरा आता है तो इस रैपिड फायरिंग को कम करेंगे तो हमारे हाथ की जो ऐंठन है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? और क्या कर रहे हैं, anticonvulsants also prevent the spread of the seizure within the brain, यानी कि जो दौरा हमारे ब्रेन में स्टार्ट हुआ है पूरे ब्रेन में ना चला जाए, उसको भी क्या करता है, वो रोकता है, वो डेंजर हो सकता है। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं, ठीक है, इनको अपने मन से अपनी सिंपल लैंग्वेज में ही बना करके तुम लोग लिख सकते हो। तो ये इतना बेसिक बात है, जब एक आता है कोई ड्रग तो उसके बारे में चार पांच लाइनें बेसिक लाइनें लिखना जरूरी है अगर अच्छे नंबर चाहिए तो, अदरवाइज नहीं भी लिखोगे तो चल जाएगा, बट पता होना चाहिए। चलो आगे आते हैं, क्लासिफिकेशन की बात करें। क्लासिफिकेशन अगेन अपने कोर्स में है तो हम लोग देख लेते हैं क्लासिफिकेशन का क्या है सीन यहाँ पर। तो क्लासिफिकेशन क्या बोल रहा है ये, क्लासिफिकेशन में कह रहा है पहले है barbiturate on the basis of, अच्छा पहला क्लासिफिकेशन है on the basis of chemical class, किस केमिकल क्लास को बिलोंग करते हैं। बार्बिट्यूरेट को बिलोंग करेंगे तो बार्बिट्यूरेट, हाइडेंटोइन को बिलोंग करेंगे यानी कि इमिडाजोलिन डेरिवेटिव होंगे तो हाइडेंटोइन, ऑक्साजोली, ऑक्साजोलिन डाइवन डेरिवेटिव होंगे तो ऑक्साजोलिन डाइवन डेरिवेटिव, या सक्सिनिमाइड्स हो सकते हैं, या बेंजोडाइजेपिन्स हो सकते हैं, या गाबा एनालॉग हो सकते हैं, या मिसलेनियस होंगे, या कुछ न्यूअर एंटी कन्वल्जेंट्स हमारे अब आ चुके हैं। एक बार इनके नाम देख लें। बार्बिट्यूरेट में कौन है? फिनोबार्बिटोल। बार्बिट्यूरेट्स में कौन है? फिनोबार्बिटोल, मिफोबार्बिटोल। हाइडेंटोइन में कौन है? Phenytoin, phenyl ethyl hydantoin. Oxazolidine dione derivatives में कौन कौन आते हैं? ट्राईमेथाडाइवन, पैरामेथाडाइवन। सक्सिनिमाइड में कौन कौन है? फेनसक्सिमाइड, मेथसक्सिमाइड। बेंजोडाइजेपिन्स में कौन है? डाइजीपाम, क्लोबाजीपाम। गाबा एनालॉग में कौन है? प्रोगाबाइड, टियागाबिन। मिसलेनियस में कौन कौन है? Carbamazepine and valproate. Newer drugs में कौन कौन है? डेंजीमोल और डेंजीनामाइड। ठीक है ना, थोड़ा सा, अ, लर्न करना पड़ेगा, ऑब्वियसली बात है, क्लासिफिकेशन लर्न ही करना पड़ता है। ये हो गया हमारा केमिकल बेस पे, हमने केमिकल, अ, कौन सा उनके अंदर मेन केमिकल स्ट्रक्चर पाया जा रहा है उसके हिसाब से हमने इसको क्या कर दिया है, क्लासिफाई कर दिया है। बात करते हैं classification based on mechanism of action, काम कोई कैसे करता है उसके ऊपर अगर हम इसको क्लासिफाई करें तो देखो क्या होगा ये, enhancement of sodium plus channel inactivation, यानी कि जब दौरा पड़ता है तो सोडियम प्लस चैनल कहीं ना कहीं ज्यादा ओपन हो जाता है, तो इसको ये क्या करेंगे, इनएक्टिवेट करेंगे, ठीक है ना। सोडियम प्लस चैनल जब खुलते हैं तो वो सिग्नल एक्शन पोटेंशियल क्रिएट करते हैं, यानी कि सिग्नल क्रिएट करने में हेल्प करते हैं, तो इसको ये ब्लॉक करेंगे। इसमें कौन कौन आते हैं, phenytoin और carbamazepine. Enhanced GABA synaptic transmission, जो गाबा है साइनेप्स के आसपास, साइनेप्स याद है, साइनेप्स याद है, मैंने बताया था इस टाइप से, गुड, याद आ गया तो अच्छी बात है। साइनेप्स के आसपास जो गाबा का ट्रांसमिशन है उसको इनहेंस करेंगे, बढ़ाएंगे, ठीक है। अमीनो ब्यूटारिक एसिड क्या कह रहा है, ट्रांसमिशन ऑफ गा, आ, गा, ये गामा लिखा है, gamma amino butyric acid. The principal inhibitory neurotransmitter in the cerebral cortex maintain the inhibitory tone that counterbalances neural excitation. ये गाबा कर क्या रहा है, काउंटर बैलेंस न्यूरल एक्साइटेशन, जो हमारी नर्व्स एक्साइट हो जाती है उसको काउंटर बैलेंस करता है, रोकता है। तो अगर गाबा का कंसंट्रेशन या ट्रांसमिशन बढ़ा दिया जाए तो हमारी नर्व जो एक्स्ट्रा एक्साइट हो गई है और न्यूरॉन्स को फायर, मतलब सिग्नल्स को फायर कर रही है, तो ये उसको रोकने में हेल्प करेगा। When this balance is, ये परटर्ब्ड लिखा, डिस्टर्ब्ड, क्या लिखा है, when this balance is disturb, अगर ये बैलेंस क्या हो जाए, डिस्टर्ब हो जाए, तो सीजर में इंस्यू स्टार्ट हो जाते हैं। एक्चुअली होता क्या है, गाबा रोकता है और सिग्नल आ रहे हैं, तो गाबा का काम है सिग्नल्स को रोकना। अगर ये बैलेंस गड़बड़ हो जाए, ठीक है ना, सिग्नल क्रिएट हुए एक लिमिट के अंदर ज्यादा क्रिएट हुए हैं, तो गाबा उनको रोक देता है। अगर ये बैलेंस गाबा नहीं काम कर पा रहा है तो क्या क्रिएट हो जाएंगे, सीजर्स हमारे पास क्रिएट हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है? तो देखो ये क्लासिफिकेशन में जो एक्सप्लेनेशन है वो कोर्स में नहीं है, लेकिन हाँ क्लासिफिकेशन में पहला क्या आ जाएगा, इनहेंसमेंट ऑफ सोडियम चैनल का इनएक्टिवेशन होना, गाबा का इनहेंसमेंट होना, गाबा का ट्रांसमिशन बढ़ाया जाना, ठीक है। इसमें कौन कौन आ जाएंगे, प्रोगाबाइड, vigabatrin, ठीक है, clobazam, phenobarbital. Reduction of current through T type calcium channel, जो टी टाइप कैल्शियम चैनल के अंदर से जो करंट पास हो रहा है, सिग्नल पास हो रहे हैं, उनको क्या करते हैं, ब्लॉक करेंगे, ठीक है। क्या बोल रहा है, calcium channel activation initiate contraction. अगर कैल्शियम चैनल एक्टिवेट हो जाएं तो मसल्स की जो कॉन्ट्रैक्शन है, मसल्स जो है ना अकड़ना स्टार्ट करता है। मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन का मैकेनिज्म पता होगा, वहां पे कैल्शियम बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। हम लोग जो अपनी मसल्स, जो हमारी मसल्स ऐसे हम लोग खींचते हैं या काम कर रहे हैं, तो उसमें क्या है, जो कैल्शियम बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारे मसल्स को क्या करने में, सिकोड़ने में या खींचने में, ठीक है। तो इनको भी क्या करते हैं, ये बंद करते हैं। ऑब्वियसली बात है, जब ये बहुत ज़्यादा मात्रा में खुल जाएंगे तो ऑटोमेटिक हमारी मसल्स काम करने लग जाती हैं और ऐंठना शुरू हो जाती हैं। तो इसको भी क्या किया जाएगा, ब्लॉक किया जाएगा। तो इन तीन तरीके से हमारी ऐंठन को रोका जा सकता है, ठीक है। इसमें कौन आ जाएगा, इथोसक्सीमाइड और वेलप्रोएट। तो ये थोड़ा सा बेसिक था, ये जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन फिर बता रहा हूँ अपने कोर्स में नहीं है, लेकिन थोड़ा सा क्योंकि क्लासिफिकेशन किया जा रहा है on the basis of mode of action में, तो थोड़ा सा समझना जरूरी है, ठीक है। बेसिक बेसिक मोटा मोटा दिमाग में डाल लो। सोडियम चैनल सिग्नल क्रिएट करते हैं, ठीक है। जैसे मैं अभी ये हाथ हिला रहा हूँ तो ये सिग्नल क्रिएट हो रहा है, मेरा हाथ हिल रहा है। अब मान लो ये अभी क्या है, मैं सोच करके कर रहा हूँ काम। अब ये मान लो बिना वजह ही सिग्नल क्रिएट हो जाए, सोडियम चैनल ओपन हो जाए, मेरा हाथ अपने आप चलने लगे। बात समझ में आ गई?
गाबा जो सिग्नल क्रिएट हो गया है एक्स्ट्रा उसको रोकेगा, ठीक है। मसल के कॉन्ट्रैक्शन में कैल्शियम हेल्प करता है, तो इसको भी जब ऐंठन होती है तो ये बढ़ जाता है, तो इसको भी रोकने से हमारी ऐंठन क्या हो सकती है, कम हो सकती है। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं। अब हमारे पास स्टार्ट हो जाते हैं क्या, ड्रग्स, जो हमारे पास आठ थे। तो सबसे पहले ड्रग आता है phenytoin. Phenytoin is a medicine used to treat epilepsy, ठीक है। It can also be used to treat trigeminal neuralgia, ठीक है ना, जो ट्राइजेमिनल, एक ट्राइजेमिनल नर्व होती है, ठीक है, उसको भी क्या करते हैं, जो न्यूरैल्जिया, जो पेन होता है ट्राइजेमिनल नर्व का, उसको भी कंट्रोल करने में हेल्प होता है। क्या बोल रहा है, type of nerve pain that affect your face, सुना होगा ट्राइजेमिनल जो या फेस की नर्स होती है ना, थोड़ा सा मांसपेशियां खिंच जाती है यहाँ की, ठीक है ना, उसको भी ट्रीट करने में हेल्प करता है ये। Phenytoin is also available on, sorry, phenytoin is available on prescription, obvious सी बात है। देखो ये जनरल पॉइंट है, यहाँ पे एक नया डाल दिया मैंने, प्रिस्क्राइब डॉक्टर करेगा तभी मिलेगा, OTC over the counter drug नहीं है। It comes as tablet that can be chewed, इसको चबाया जा सकता है या डिजोल्व किया जा सकता है पानी के अंदर। Capsule and a liquid that you swallow, swallow यानी कि कैप्सूल आ सकता है, लिक्विड आ सकता है जिसको कि तुम निगलोगे। तो इस रूप में ये मार्केट में अवेलेबल है हमारे पास। तो ये हो गई इसके बारे में कुछ जनरल बातें कि phenytoin है क्या चीज, एपिलेप्सी, मिर्गी को रोकने में काम आता है ये। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो देखते हैं थोड़ा सा ये इसका केमिकल स्ट्रक्चर। देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, थोड़ा सा केमिकल स्ट्रक्चर समझ लेते हैं। केमिकल स्ट्रक्चर में क्या बोल रहा है, देखो एक बेंजीन ग्रुप ये है, एक बेंजीन ग्रुप ये है, ठीक है। नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट हुई है, जो प्रायोरिटी ऑर्डर है, कीटोन को ज्यादा मिलता है अमीन से, तो कीटोन से स्टार्ट हुई वन टू थ्री और फोर, ठीक है, ये इनकी नंबरिंग होगी। पांचवे पे दो बेंजीन लगे, बेंजीन का नाम क्या रखते हैं, जब उसको हम आगे लगाते हैं तो उसको बोलते हैं फिनाइल, तो फाइव फाइव डाईफिनाइल। अच्छा ये सोडियम कहाँ से आया, होता क्या है, ये जो H है, ये H यहाँ से हट जाता है और इसकी जगह पर क्या लग जाता है, सोडियम लग जाएगा, तो आगे लगा देते हैं सोडियम। फाइव फाइव डाईफिनाइल, ठीक है, इमिडाजोलिडीन, ये जो ग्रुप है पूरा ये वाला, यहां से लेके यहां तक, ये क्या हो गया, imidazolidine two four di one, one two three four, sorry ये उल्टा हो गया है, थोड़ा सा ही गड़बड़ हो गया मामला, ये यहां से स्टार्ट करेंगे, one two three and four, two four di one, ये दो कौन से ग्रुप हैं, कीटोन के ग्रुप हैं, और कीटोन का जो सफिक्स होता है, सफिक्स मतलब कीटोन ग्रुप को दिखाने के लिए उसके लास्ट में क्या लगाते हैं हम लोग, वन लगाते हैं, ध्यान है। जैसे कि यहाँ पे छोटा सा एग्जांपल लूं मैं कि है ना, ये क्या बन जाएगा, एक दो तीन, तीन का मतलब प्रोपेन और क्या लगा हुआ है वन, ये वन लगाते हैं कीटोन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग, तो इसके लिए क्या लगा हुआ है दो कीटोन ग्रुप लगे हुए हैं, तो टू फोर डाई वन इसका क्या हो गया, नाम हो गया। क्लियर है? तो इस तरीके से इसकी ये नेमिंग है जो कि तुमको समझनी है। आगे आते हैं, आगे फिर कुछ खास नहीं है। Uses, it is use to treat epilepsy, trigeminal neuralgia, जो मास फेस की एक नर्व्स होती है उसके पेन को कंट्रोल करने में हेल्प आता है। टोनिक क्लोनिक सीजर, बच्चों सीजर कई टाइप के हैं, पार्शियल सीजर, एब्सेंट सीजर, कई टाइप के सीजर होते हैं, ठीक है। अगर ये नाम याद ना आ रहा है तो सिंपल सीजर लिख सकते हो। उन टाइप्स ऑफ सीजर के हमको डिटेल में जानने की अभी जरूरत नहीं है। सीजर कई टाइप से होते हैं, उनमें एक है टोनिक क्लोनिक सीजर, तो ठीक है। ये हमारे पास क्या है, इस तरीके से तीन काम इसके मैंने यहाँ लिखे हुए हैं। एपिलेप्सी में काम आएगा, ट्राइजेमिनल न्यूरल्जिया में काम आएगा और टोनिक क्लोनिक सीजर में काम आएगा। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज कंडीशन की बात करें तो देखो मैं बता दूं, मैं जो अभी हम पढ़ रहे हैं drugs acting on central nervous system, इसमें लगभग लगभग सभी ड्रग्स का जो स्टोरेज कंडीशन है वो लगभग लगभग सेम ही है रूम टेम्परेचर के आसपास। लाइट से प्रोटेक्ट करना है, डू not freeze करना है, उनको फ्रीज हमको नहीं करना है। बात समझ में आ रही है? फॉर्मुलेशन की बात करें तो ये कैप्सूल, टैबलेट, ओरल सोल्यूशन और इंजेक्शन के रूप में पाया जाएगा, मतलब पाया जाएगा मतलब मार्केट में अवेलेबल है, बनाया जाता है इतने रूप में। ब्रांड नेम की बात करें तो बड़े कॉमन से ब्रांड नेम है इसका, phenytoin सोडियम, एप्सोइन और डायलेंटिन, ठीक है। ये कुछ बड़े ही कॉमन पुराने ब्रांड नेम है। अगर आप लोगों को कोई नया ब्रांड नेम याद है तो आप उसको भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, नेक्स्ट आता है हमारे पास carbamazepine, ठीक है। इसके ऊपर भी स्टार लगा हुआ है, इसका भी केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है, तो देखते हैं क्या बोल रहा है। इट इज अ सिंथेटिक, ये एक सिंथेटिक है, synthetic compound of the benzodiazepine. कौन सा ग्रुप इसके अंदर जुड़ा हुआ है, बेंजोडाइजापीन क्लास का है ये। carbamazepine शॉर्ट फॉर्म में सीबीजेड बोलते हैं, sold under the trade name Tegretol. Tegretol के नाम से ये बेचा जाता है, मार्केट में जो अवेलेबल है। इट इज anticonvulsant है, ठीक है, ऐंठन को रोकता है। Treatment of epilepsy and neuropathic pain, जो हमारे नर्व्स के पेन होते हैं उसमें हेल्प करता है। It is used as an adjunctive, adjunctive का मतलब होता है सहायक, जो हेल्प करे, in treatment of schizophrenia and bipolar disorder. इन दोनों में भी क्या करता है, एक हेल्पर की तरह, मतलब जो और मेडिसिन चलते हैं सिजोफ्रेनिया और बाइपोलर डिसऑर्डर में, उसमें carbamazepine एक एडिशनल ऐड कर दी जाती है, हेल्प करता है इन डिजीज को ठीक करने में। केमिकल नेम की बात करें बच्चों तो देखो जरा थोड़ा सा समझते हैं, ये इसका मेन स्ट्रक्चर है, आया कहां से है इसको थोड़ा समझना है। देखो ये तो बेंजीन है, ठीक है, दो बेंजीन ग्रुप हैं। बेंजीन को प्रीफिक्स, जब बेंजीन पहले जोड़ा जाता है तो इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, फिनाइल पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं इसको हम लोग, फिनाइल। बेंजीन को ही हम लोग क्या पढ़ते हैं, फिनाइल पढ़ते हैं। ये जो बीच में कंपाउंड है देख रहे हो कितना है, एक दो तीन, ये येलो कलर से लिखा हुआ है, one two three four five six seven, total सात हैं, छह कार्बन लगे हैं और एक नाइट्रोजन लगा हुआ है। नाइट्रोजन के पास यहाँ पर क्या लगा हुआ है, एच लगा हुआ है। इसको हम बोलते हैं, ये जो ग्रुप है इतना, इसको हम बोलते हैं एजीपाइन या एजीपीन। और नाइट हाइड्रोजन कहाँ लगा हुआ है, नाइट्रोजन पे लगा हुआ है, तो इसको हम लोग बोल देते हैं वन एच एजीपीन। बात समझना, ये क्या है, वन एच एजीपीन, ठीक है ना। और ये जो ग्रुप होता है ये कौन सा ग्रुप होता है, अमाइड ग्रुप है। अब दोनों तरफ से दो बेंजीन रिंग आकर के यहाँ फ्यूज कर गई हैं, ये देखो। और ये C O N H two group जो कि यूरिया से आता है, ये आकर के नाइट्रोजन में इस एच को हटा देता है और खुद आके यहाँ पे जुड़ जाता है। एक बात ध्यान रखना, जैसे यहाँ पर एक चीज आ रही है बी और एफ, ये एक्चुअली क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर मैं बॉन्ड का नेमिंग करूं, कार्बन की नेमिंग या जो एटम की नेमिंग तो वन टू थ्री कर दी, बॉन्डिंग की नेमिंग करूं तो पहला बॉन्ड ए जो नाइट्रोजन और वन और टू के बीच में, दूसरा बॉन्ड बी जो थ्री और टू के बीच में, तीसरा बॉन्ड सी जो थ्री और फोर के बीच में, चौथा बॉन्ड डी, इस तरीके से ई एफ और जी, बॉन्ड की नेमिंग। तो बी और एफ क्या दिखा रहा है कि मेरी जो बेंजीन रिंग है वो कौन से वाले बॉन्ड से आकर के फ्यूज हुआ है, जुड़ा है आकर के। ये बात समझ में आ रही है? तो देखो फाइव एच, अच्छा इसकी नेमिंग करें अब। पहले ये वन नंबर पे था, जब फ्यूज हो गया तो इसकी नेमिंग यहां से स्टार्ट हुई, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। ये बात समझ में आ रही है? तो फाइव पे एच कहां चला गया, फाइव पर, ठीक है। डाई बेंजो, दो ग्रुप लगे हुए हैं बेंजीन की, तो डाई बेंजो, और ये बेंजो कहां फ्यूज हुए आकर के, एक बी और एक एफ, या बॉन्ड कौन सा है बी और ये वाला बॉन्ड कौन सा है एफ में आकर के फ्यूज हो गए। एजीपीन, ये बीच वाला ग्रुप क्या है, एजीपीन फाइव कार्बोक्सीमाइड, ठीक है ना, ये सीओ कार्बोक्सी अमाइड ग्रुप कहलाता है, जो कहां लगा हुआ है, पांचवें पे लगा हुआ है। इस तरीके से ये इसका क्या हो गया, केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर। तो carbamazepine का केमिकल नेम और स्ट्रक्चर थोड़ा सा क्या है, आ, समझते हुए भी याद करोगे तो I think easily याद हो जाएगा, अदरवाइज डायरेक्ट याद करना चाहो तो डायरेक्ट भी याद कर सकते हो। क्लियर है? आगे आते हैं यूजेस, तो लिख सकते हो आप epilepsy, trigeminal neuralgia, occasionally use to treat bipolar disorder. Stability की बात करें वही do not store above thirty degree, store in dry place, protect from sunlight and moisture. Clear है? ये सब बातें जनरल है इसके अंदर। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट के रूप में बनाया जाता है, सस्पेंशन के रूप में आता है एंड कैप्सूल के रूप में आ रहा है। ब्रांड नेम की बात करें तो Tegretol, Tegretol XR extended release, Epitol और मैजिटोल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है यहां तक? चलें आगे। गुड।
Now valproic acid, short form क्या है, वीपीए। इसके ऊपर भी क्या लगा हुआ है, स्टार लगा हुआ है, ठीक है, यानी कि इसका भी केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है। वेलप्रोएट, valproic acid बना किससे, वेलप्रोएट से, एंड इट्स valproic acid या सोडियम वेलप्रोएट या वेलप्रोएट सेमिसोडियम फॉर्म्स, ये जो रूप है इसके are used to treat epilepsy and bipolar disorder, ठीक है। वेलप्रोएट और उसके valproic acid, सोडियम वेलप्रोएट, ये सब जो रूप है इसके, ये एपिलेप्सी और बाइपोलर डिसऑर्डर को ठीक करने में हेल्प करते हैं। माइग्रेन क्या जो सरदर्द होता है, माइग्रेन का सरदर्द होता है, उसको भी रोकते हैं। They are useful for prevention of seizure, ठीक है, सीजर को रोकने में हेल्प है। सीजर के टाइप बता रहा है यहाँ पे, like partial seizure, generalise seizure. तो ये जो पार्शियल सीजर, जनरलाइज सीजर, ठीक है ना, पूरा फुल सीजर, पूरी बॉडी का सीजर, कुछ बॉडी का कुछ पार्ट का, मतलब केवल हाथ ऐंठ रहा है या पूरी बॉडी ऐंठ रही है, उसके हिसाब से हमने क्या कर रखा है, सीजर के नामकरण कर रखे हैं, ठीक है। तो वहां तक हमें इतना नहीं जाना, बट हाँ थोड़ा सा समझ लो कि ऐसा होता है करके। They can be given intravenously, ये नस में डायरेक्ट दे सकते हैं, माउथ से ले सकते हैं, खा सकते हैं एज ए टैबलेट के रूप में, या फिर ठीक है, आ, ठीक है, इसको हम लोग आईवी ले सकते हैं या बाय माउथ ले सकते हैं। And the tablet form exist in both long and short acting formulation, यानी कि लंबे समय तक काम करें या छोटे समय तक काम करें, उसके रूप में ये अवेलेबल है। केमिकल स्ट्रक्चर के नाम की बात करें और स्ट्रक्चर की बात करें तो नाम क्या है, टू प्रोपाइल पेंटेनोइक एसिड। देखो बच्चों ये क्या है, सी ओ ओ एच, यानी कि ये ग्रुप कौन सा हो गया, कार्बोक्सिलिक एसिड। इसके लिए क्या लगता है, ओइक एसिड। नेमिंग कर लेते हैं one two three four and five, तो पांच है तो पेंटेनोइक एसिड, और टू पे क्या लगा हुआ है, वन डैश टू डैश और थ्री डैश, यानी कि प्रोपाइल। टू पे क्या लगा हुआ है, प्रोपाइल। वन टू थ्री, थ्री का मतलब प्रॉप होता है, टू पे प्रोपाइल लगा हुआ है, और ये क्या है, पेंटेनोइक एसिड। बहुत सिंपल था, इसमें कुछ बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था ये। क्लियर है, चलें आगे। ओके, यूजेस अगेन वही, to treat seizures, bipolar disorder, mania, to prevent migraine headache, जो सरदर्द होता है माइग्रेन की वजह से। स्टेबिलिटी स्टोरेज है ना, it should be store at room temperature, it should be protected from humidity, light and moisture. Humidity, light और मॉइस्चर से इसको क्या करना है, हमें प्रोटेक्ट करना है। ह्यूमिडिटी पता है जो नम एरिया होता है, पहले भी कई बार बता चुका हूं मैं, चीज़ें रिपीट हो रही हैं, ठीक है ना। तो जो चीज़ रिपीट हो रही है और जो लेक्चर मेरा कंटिन्यू देख रहे हैं उनको ये बातें समझने में दिक्कत नहीं आ रही होगा। मैं फिर कह रहा हूँ, अगर अभी भी किन्हीं शब्दों का मीनिंग नहीं पता है तो उसके मीनिंग लिख लें हिंदी में पहले, ठीक है ना। ह्यूमिडिटी मतलब जहाँ नम रहता है, ह्यूमस, ह्यूमस रहता है, लाइट जहाँ लाइट होती है, मॉइस्चर, ठीक है। ह्यूमिडिटी और मॉइस्चर कहीं ना कहीं एक तरह से सेम चीज़ें हैं, दोनों का मतलब होता है जहाँ पर चीज़ें नम होती हैं, हल्का सा गीलापन होता है।
ठीक है, फॉर्मुलेशन की बात करें तो सिरप, इंजेक्शन और कैप्सूल के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो वॉल्प्रोएट सोडियम, डेपाकेन और डेपाकॉन के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है? ओके, चलो आगे आते हैं। Then gabapentin, इसके ऊपर भी क्या लगा हुआ है? स्टार लगा हुआ है। क्या है ये? Gabapentin sold under the name Neurontin, ये न्यूरोंटिन के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। एंटी कन्वर्जेंट है, ट्रीट करता है पार्शियल सीजर को और न्यूरोपैथिक पेन को ठीक करता है। It is an anticonvulsant. It is a first line medication for the treatment of neuropathic pain. Neuropathic pain में बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए सबसे पहले हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, न्यूरोपैथिक पेन किसकी वजह से हो? अगर अगर डायबिटिक न्यूरोपैथी हो, डायबिटीज की वजह से नर्व्स क्या होने लगती है, डैमेज होने लगती है। जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उनकी नसें खराब होने लगती हैं, उस केस में ये फर्स्ट लाइन ड्रग है, मतलब कि सबसे पहले इसका इस्तेमाल किया जाता है कि ठीक है। केमिकल स्ट्रक्चर और नेम की बात करें अगर हम लोग, तो इसका नाम देखो क्या है, two one amino methyl cyclohexyl acetic acid. Okay, acetic acid यानी कि अगेन यहाँ पे अगर मैं गौर से देखूं यहाँ पर तो क्या लगा हुआ है, सी ओ ओ एच, तो यहाँ तो एक तो ये लग गया सी ओ एच यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड, इसके लिए एसिटिक एसिड क्योंकि एक और ये दो, ठीक है ना, पहले नंबर पे आ गया, दूसरे पे आ गया, तो दो कार्बन है तो एसिटिक एसिड बोला गया है इसको। अब देखो दूसरे पे क्या लगा हुआ है, दूसरे पर वन अमीनो मिथाइल, ये जो अमीनो मिथाइल यानी कि ये है वन, एक ही तो कार्बन है यहाँ पर, ये कार्बन एक ही है ना, और उसी से कौन जुड़ा हुआ है, अमीन ग्रुप जुड़ा हुआ है, उसी से कौन जुड़ा हुआ है, अमीन ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो टू पर कौन डायरेक्ट जुड़ा हुआ है, वन अमीनो मिथाइल, और ये साइक्लोहेक्साइल, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये क्या है, साइक्लो गोल है तो साइक्लो और हेक्साइल, तो इस तरह से इसका नाम पड़ गया टू ब्रैकेट में one amino methyl cyclohexyl acetic acid. Clear है? नाम ही नाम है, पढ़ना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ओके, यूजेस की बात करें, prevent and control partial seizure, relief from nerve pain, है ना, पार्शियल सीजर को रोकता है, दौरों को रोकेगा। ट्रीट मॉडरेट टू सीवियर, मतलब बहुत कम या बहुत ज्यादा सीवियर, बहुत ज्यादा गंभीर प्राइमरी रेस्टलेस लेग सिंड्रोम, ठीक है ना, सीवियर, ये इसको हटा देते हैं, कुछ मिस्टेक हो जाती है बीच बीच में कई बार। रेस्टलेस लेग सिंड्रोम क्या होता है ये रेस्टलेस लेग सिंड्रोम? कुछ लोगों के साथ ऐसी समस्या होती है कि अगर वो बैठ जाएं तो एक से दो मिनट ज़्यादा से ज़्यादा बैठ नहीं सकते, उनके अंदर से बेचैनी स्टार्ट होने लगती है, वो अपना टांग हिलाएंगे, उठ जाएंगे, मतलब उनके साथ थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। उनके एक्चुअली क्या मांसपेशियों में दिक्कत रहती है थोड़ी सी, तो वो टिक करके एक जगह बैठ नहीं सकते, एक या दो मिनट बैठेंगे, हिलना डुलना स्टार्ट कर देंगे, टांग हिलाएंगे। तो ये रेस्टलेस लेग सिंड्रोम है, उस केस में क्या है कि ये हमारे पास मेडिसिन काम आती है। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें तो अगेन वही है, should be stored at 50 to 30 degree centigrade, should be stored in well close container. Well close container के अंदर जो कि अच्छे से टाइटली पैक्ड हो, बंद हो कंटेनर, उनके अंदर ही इनको स्टोर करना चाहिए। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट के रूप में अवेलेबल है, सस्पेंशन, सोल्यूशन और कैप्सूल के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो न्यूरोनटॉइन, न्यूरोनटिन, gabapentin, गैब, गैब्रॉन और ग्रेलाइज के नाम से मार्केट में अवेलेबल है ये। क्लियर है? नेक्स्ट आता है हमारे पास clonazepam. देखो जो चार ड्रग थे स्टार्टिंग के, उनके केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में है। अब जो चार ड्रग हैं उनके केमिकल नेम और स्ट्रक्चर हमारे कोर्स में नहीं है, ठीक है, ये कोर्स में नहीं है, बट क्योंकि पढ़ रहे हैं हम लोग, कुछ बच्चे एक्स्ट्रा करते हैं कि सर इनका ही बताइए हमको, तो मैंने बताने के पर्पज से यहाँ पर इसको लिख दिया है। जो इनको छोड़ दें वो छोड़ सकते हैं, ठीक है, और जो याद करना चाहें एक्स्ट्रा लिखने के लिए याद कर सकते हैं। तो clonazepam sold under the brand name Klonopin, Klonopin के ब्रांड नेम के नाम से जाना जाता है ये। It is use to treat, किस किस को ठीक करता है ये? सीजर को। पैनिक डिसऑर्डर में बात कर चुका हूं, पैनिक क्या होता है? जो आदमी घबरा जाता है बहुत ज्यादा, बेवजह डर लगने लगता है उसको। एंजाइटी, चिंता, and the movement disorder known as akathisia, ठीक है, एकैथीसिया एक तरह का डिसऑर्डर है, ठीक है। इसमें भी क्या है, वही है कि akathisia is the movement disorder characterised by subjective feeling of inner restless, अंदर से बेचैनी रहती है कि क्या ना क्या हो रहा है ना, अंदर से कोई है, बेचैनी क्यों है, सारा खेल दिमाग का है, तो ये उसका नाम है। Accompanied by mental distress and inability to sit still, यहाँ पे वही कंडीशन आ जाती है, क्या है, अंदर से बेचैनी है और टिक नहीं रहे हो आप एक जगह पर, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, एकाथीसिया कहते हैं। ये जो बातें मैं स्टार्टिंग में लिखता हूं बच्चों, ये थोड़ी सी जनरल बातें होती हैं, ठीक है ना। आप अगर एग्जाम में भूल गए तो फर्क नहीं पड़ेगा, जो मेन चीज तुम्हारे एग्जाम में है वो क्या क्या है तुमको पता ही है। Chemical name and structure, uses, stability and storage, formulation, ठीक है, एंड ब्रांड नेम्स, ये तुम्हारे कोर्स में मेन है। और जो स्टार्टिंग कुछ बातें होती हैं वो अच्छा होता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टीचर खुश होता है, नंबर अच्छे देता है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो केमिकल स्ट्रक्चर तुम लोगों को दिखाई दे रहा है। इसके अंदर जो मेन हमारा ग्रुप है वो कौन सा है, बेंजोडाइजापिन। ये रहा हमारे पास बेंजोडाइजेपिन, ये रहा मेरे पास मेन ग्रुप बेंजोडाइजेपिन। अब इसमें देखो क्या क्या लगा हुआ है। इस बेंजोडाइजेपिन में फिफ्थ नंबर पे क्या लगा हुआ है, टू क्लोरोफिनाइल, ये रहा टू क्लोरोफिनाइल। सेवंथ पे क्या लगा हुआ है, नाइट्रो एनओ टू, नाइट्रो लगा हुआ है। वन थ्री डाईहाइड्रो, वन और थ्री पर हाइड्रो, हाइड्रोजन यहां भी लगे हैं, हाइड्रोजन यहां भी लगा हुआ है। वन फोर बेंजो, ठीक है ना, वन और फोर पे क्या है, एन और एन लगा हुआ है। वन थ्री पर, वन पे भी एच है और थ्री पर भी एच, हाइड्रोजन के लिए बात हुई। वन और फोर पे एन और एन लगे हुए हैं तो बेंजोडाइजेपिन, और टू पर क्या लगा हुआ है, कीटोन लगा हुआ है, तो कीटोन के लिए क्या आ गया है, वन आ गया है। ये इसलिए मैंने और बता दिया कि अगर तुम लोग प्रैक्टिस करना चाहो तो इस तरीके से प्रैक्टिस कर सकते हो। कुछ दूसरे ड्रग्स की जो नेमिंग होती है कई बार मिलती जुलती होती है, उसमें तुमको हेल्प करेगा ये। क्लियर है? चलें आगे। यूज की बात करें तो सीजर को ठीक करता है, एपिलेप्सी को ठीक करता है, इनवॉलेंट्री मसल स्पैस्म को ठीक करता है, पैनिक डिसऑर्डर को ठीक करेगा, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम को भी ठीक करता है ये। स्टेबिलिटी एंड स्टोरेज की बात करें तो सेम है, मैंने पहले बताया था, स्टोरेज बिटवीन 15 से 30 degree centigrade, avoid from humidity and moisture. Humidity और मॉइस्चर से हमको इसको बचाना है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट के रूप में अवेलेबल है, सॉल्यूशन के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो क्लोनोपिन और रिवोट्रिल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है? नेक्स्ट आता है सिक्स नंबर का ड्रग है topiramate. ठीक है, topiramate sold under brand name Topamax, Topamax के नाम से मार्केट में अवेलेबल है ये। It is use to treat, क्या ठीक करता है, एपिलेप्सी, प्रिवेंट करता है माइग्रेन, जो सर का दर्द होता है माइग्रेन नाम से, उसको ठीक करेगा। It has also been used in alcohol dependence, जो लोग अल्कोहल डिपेंडेंस में, अल्कोहल की डिपेंडेंसी हो गई है, उनको छुड़ाने के लिए भी ये हेल्प करती है। फॉर एपिलेप्सी, एपिलेप्सी में जनरलाइज्ड और फोकल सीजर, जो सीजर की टाइप मैंने बताई कई सारी होती हैं, तो सिंपल तुम यहाँ पे सीजर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। टेकन बाय माउथ, माउथ के द्वारा लिया जाता है। केमिकल स्ट्रक्चर और नेम इसका बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेट है, ठीक है, जो लोग प्रैक्टिस करना चाहते हो प्रैक्टिस कर सकते हैं, अदरवाइज ये अपने कोर्स में नहीं है। क्लियर है? यूजर्स की बात करें तो ट्रीट एपिलेप्सी, एपिलेप्सी को ठीक करता है, माइग्रेन के सरदर्द को ठीक करेगा। स्टेबिलिटी और स्टोरेज की बात करें तो इसको हमें 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर स्टोर करना चाहिए। It should be protected from light and moisture, light और मॉइस्चर से हमें इसको बचा के रखना है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो मार्केट में ये टैबलेट और कैप्सूल के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो टोपामैक्स और टोपामैक्स स्प्रिंकल के नाम से ब्रांड नेम है, और भी ब्रांड नेम है, दो जो बड़े कॉमन है वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दिए हैं। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये सब बातें लर्न करने वाली है तो चीजें समझ में आ रही होंगी। क्लियर है? चलें आगे।
नेक्स्ट आता है हमारे पास compound number seven, vigabatrin. Vigabatrin sold under brand name Sabril. Sabril के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। किसको ठीक करेगा ये? एपिलेप्सी को ठीक करता है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की बात करें तो बड़ा सिंपल है, देखो यहाँ पे सी लगा हुआ है, सी ओ ओ एच, फिर ये एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है ना, छः है तो हेक्स आ गया। पांच, चौथे पे क्या लगा हुआ है? अमीन ग्रुप लगा हुआ है, तो फोर अमीनो, फाइव पे ईन, डबल बॉन्ड के लिए ईन लगता है, किसके लिए? डबल बॉन्ड के लिए, याद है जहां डबल बॉन्ड होता है उस पर ईन लगता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है तो आइन लगता है। क्लियर है? ठीक है, तो पांचवे पे ईन लगा हुआ है और ये सी ओ ओ एच ग्रुप ओइक और एसिड, ये इसका क्या हो गया? नाम हो गया। सिंपल था। यूज की बात करें तो use to control infantile spasm. देखो सोचो, मतलब बड़े तो बड़े बच्चों में, बेचारे बच्चों का क्या दोष है, इन्फेंटाइल स्पैस्म, बच्चों की मांसपेशियों में भी दिक्कत आ जाती है। अब सोचो बेचारे ऐसे बच्चे क्या करते होंगे, ठीक है। Type of seizure that babies and children can have, ऐसा सीजर जो बच्चों में पाया जाता है। In babies of one month to two year of age. अब सोचो एक मंथ का बेबी को दिक्कत है ये, ठीक है ना, बहुत ही मेरे ख्याल से वर्स्ट केस है ये, नहीं होना चाहिए किसी बच्चे के साथ ऐसा। Used with other medicine to treat seizure, दूसरी मेडिसिन के साथ भी इस्तेमाल करते हैं सीजर को ट्रीट करने के लिए। इसको हम दूसरी मेडिसिन के साथ स्टार्ट, यूज कर लेंगे सीजर को ट्रीट करने के लिए। तो इसका थोड़ा सा दो एक चीज कॉमन होगी कि इसको हम लोग खासकर बच्चे के लिए भी यूज करते हैं। क्लियर है? स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, should be stored at twenty, twenty to twenty five degree centigrade. Light and moisture should be avoided, humidity नहीं होनी चाहिए, नमी नहीं होनी चाहिए, लाइट बचा के रखो, रूम टेम्परेचर पे, अ, स्टोर करो। रूम टेम्परेचर कितना होता है? 25 डिग्री सेंटीग्रेड का, थोड़ा सा डिग्री पाँच और कम कर लो, बीस से पच्चीस कर लो, याद हो गया। फॉर्मुलेशन टैबलेट और पाउडर के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो सेब्रिल और वीगाड्रोन के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है बातें? Then drug number eight, lamotrigine. Lamotrigine sold as the brand name, brand name Lamictal. किस नाम से है ये? लैमिक्टल के नाम से है। It is to treat epilepsy, epilepsy को ठीक कर रहा है। स्टेबलाइज मूड, जिन लोगों का मूड बहुत जल्दी जल्दी स्विंग करता है, जैसे कि बाइपोलर डिसऑर्डर में होता है ना, मैंने क्या बताया, एकदम खुश होगा एकदम दुखी हो जाएगा, उसको भी ठीक करने में हेल्प करता है। ठीक है। फॉर एपिलेप्सी, एपिलेप्सी में this include focal seizure, tonic clonic seizure, seizure in Lennox Gastaut syndrome. ठीक है, सिंपल सीजर लिख देना तुम लोग, और कोई अगर सारी बातें याद रख सकता बच्चा तो सारी बातें याद रख लेना, अदरवाइज सिंपल सीजर लिख के छोड़ देना। आगे आते हैं, केमिकल नेम अगेन हमारे कोर्स में नहीं है इसका, ठीक है ना, स्टार नहीं लगा हुआ इसके ऊपर। तो है क्या, देखो छठे पे क्या लगा हुआ है, टू थ्री है ना, वन टू और थ्री, टू थ्री डाइक्लोरोफिनाइल। फिर वन टू थ्री, वन टू और वन टू और फोर, सॉरी वन टू और फोर ट्राई एजाइन, तीन एन लगे हुए तो उसके लिए क्या हो गया one two four tri azine three five diamine, three और फाइव पे अमीन ग्रुप लगा हुआ है, तो इस तरीके से इसकी क्या हो जाएगी, ये नेमिंग हो जाएगी। क्लियर है? यूज की बात करें, it is use to treat epileptic seizure, bipolar disorder, extreme mood swing, है ना, एपिलेप्टिक सीजर दौरा पड़ना, मिर्गी पड़ना, बाइपोलर डिसऑर्डर मूड का स्विंग होना, एक्सट्रीम मूड स्विंग बहुत एक्सट्रीम, एकदम से चले गए दुख में और एकदम से चले गए खुशी में, ठीक है। Stability and disorder should be store between twenty से twenty five degree centigrade, should be store in well close container, container अच्छे से बंद होना चाहिए, खुले में नहीं रखना है। टैबलेट के रूप में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो मार्केट में जो है वो है क्या है, लेमिक्टल के नाम से बड़ा फेमस इसका ब्रांड अवेलेबल है। क्लियर है यहां तक बातें? नेक्स्ट लेक्चर आने वाला है एंटी डिप्रेसेंट्स का। तो ये था हमारे पास anticonvulsant lecture number five. और नेक्स्ट लेक्चर भी मैं कोशिश करूंगा, क्योंकि ड्रग्स में बहुत ज़्यादा बताने के लिए नहीं है, तो एक ही साथ कवर कर दूंगा मैं। अगर लेक्चर लंबा हो जाता है तो दो पार्ट में देखें इसको, थोड़ा अभी देखें थोड़ा बाद में देखें, इस तरीके से कवर करें। अगर एक साथ देखने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि ड्रग्स छोटे छोटे हैं तो पौन घंटे फिफ्टी मिनट का लेक्चर हो जाता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। एंटी डिप्रेसेंट को भी मैं एक साथ ही कवर कर दूंगा, कोशिश करूंगा कल शाम तक इसका वीडियो अपलोड करूं, अदरवाइज परसों तो हर हालत में कर दूंगा। आप लोगों का काम याद है ना, आपको क्या करना है, रिवाइज करते रहना है। रिवीजन is selection. Life में जो मर्जी भी काम होगा अगर वहां रिवाइज करोगे, है ना, बचपन में अगर तुम लोग देखो साइकिल चलाते हो, रिवाइज करते हो ना, रोज प्रैक्टिस करते हो तो साइकिल चलाना सीख जाते हो। बाइक चलाते हो, रोज रिवाइज करते हो, बाइक चलाना सीख जाते हो। उसी तरह पढ़ाई भी है। लाइफ में कोई भी काम बिना रिवीजन के तो होता नहीं है। कोई भी काम ले लो जिसमें आपको परफेक्शन आ गई है, जो आप, आप काम बहुत अच्छे से करना जानते हो, उसको क्या करते हो, अक्सर तुम उसको बार बार रिवाइज करते हो। तुम्हें खुद नहीं पता होता कि तुम उसकी बार बार रिहर्सल कर रहे हो, बार बार रिवाइज कर रहे हो, इसीलिए उस काम में क्या हो गए हो, परफेक्ट हो गए हो। तो पढ़ाई से कैसी दुश्मनी है, इसको भी रिवाइज करो, ये भी परफेक्ट, इसमें ही परफेक्शन आ जाएगा। बात समझ में आ रही है ना? तो ठीक है, थोड़ा सा लर्निंग है, लेकिन हम हार नहीं मानेंगे, लर्न करेंगे, रिवाइज करेंगे, लिख लिख कर प्रैक्टिस करेंगे। Okay, all the best.